मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज मैं आप लोगों के लिए palak paneer और लहसुन की सब्ज़ी लेकर आई हूँ, जो बहुत ही टेस्टी लगता है। आप लोगों को यदि मेरा रेसिपी पसंद आता है तो आप लोग लाइक किया करिए, शेयर करिए और कमेंट भी कर दिया करिए कैसे लगे आपको हम लोग हमारी रेसिपी। ठीक है, तो चलिए नानी दादी के चैनल में आप लोग का स्वागत है, बताते हैं। ये देखिए, हमने कढ़ाई रख दिया था, कढ़ाई में हमने घी डाला था। आज सारी सब्ज़ी हम घी में ही बनाएंगे। और कढ़ाई में ज़्यादा गर्म हो गई थी इसलिए हमें टाइम नहीं लगा। जीरा, लहसुन और तेज़पत्ता और हींग हमने इसमें डाल दिया है छौंकने के टाइम। ये मसाला हमने डाला, क्यों ये मसाला में ना आज हमने प्याज, अदरक, मिर्च, धनिया, टमाटर, जितना भी मसाला होता है ना सारा कुछ हमने पीस लिया है। इसमें पीस कर ही डालना है, आज सूखा मसाला नहीं डालूँगे, तो सारा कुछ एक साथ पीस दिया है सब है इसमें। अब इसको छौंक दिया, अब ये भून गया, देखिए अच्छी तरह भुन गया ना ये, क्योंकि पिसा हुआ सारा कुछ था इसमें, तो थोड़ा अच्छी तरह भुनेगा तभी अच्छा लगेगा। ठीक है, तो देखिए भुन गया हमारा बढ़िया से। देखो क्या कलर हो गया इसके, कितनी खुशबू, ऐसे खुशबू इसका अलग ही खुशबू है, जो हम काट कर बनाते हैं ना मसाले, इसका ऐसे दोनों में बहुत ही फ़र्क पड़ता है खुशबू का, आप बना कर देखना। ये देखो, अब फिर पनीर हमने काट कर रखा था, इसको हमने इसमें डाल दिया। ठीक है, अब पनीर भी इसके साथ थोड़ा देर के लिए भून लूँगी। अब फिर अब इसके बाद ये पालक हमने उबाल कर पीस करके रख दिया था पहले से ही, तो इसको अब हमने इसमें डाल दिया। अब इसको भी, क्योंकि सारा कुछ तो पका है, मसाला भी भुन गया अच्छी तरह, पनीर भी उसमें थोड़ा भुन गया और पालक ऐसे ही पका हुआ है, तो इसलिए ज़्यादा देर इसको नहीं पकाऊंगी, कम से कम दो चार मिनट ही इसको उबलने के खाली कि उबल जाइए। देखिए उबलने लगा, बस ये हमारा तैयार हो गया पालक सब्जी। अब इसको मैं ना सर्व कर दूँगी। हाँ अभी मत जाइए, अभी तो इसका मेन ट्विस्ट बाकी ही है लहसुन का, तो आप इसको देख कर जाइए पूरा। अब फिर बना कर खा कर के फिर हमें आप अपना कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लगा ये सब्जी। ठीक, अब देखिए अभी हमारे रख दिया, अब हमने अब हमने कलछल रखा है, उसमें घी डाल दिया। आइए जीरा और लहसुन, लहसुन मेरा बड़ा था इसलिए दो दो टुकड़ा करके डाला है हमने, डाल दिया इसमें भुनने के लिए। आज मैं घी में सारा कुछ बना रही हूँ, घी के ही पालक हमारा बनेगा, तेल नहीं डाला आज हमने। ठीक, अब ये भुन जाएगा, इसमें दो मिर्च डालूंगी अभी, थोड़ा साबुत मिर्च इसे, ये देखना आप। ठीक है, तो आप आप भी बनाइएगा, खाइएगा और हमें बताइएगा कमेंट करके कि आपको कैसा लगा लहसुन। बहुत अलग से टेस्ट आता है इसके। हाँ, घी में बनाइएगा ज़्यादातर हो सके तो, और नहीं अगर आप तेल खाते हैं तो सरसों का तेल मत डालिए। ये देखिए दो मिर्चा डाल दिया था, अब ये हमारा भुन गया। अब इसको हमने इसमें पालक में डाल दिया। अब इसका टेस्ट जो है और दुगना बढ़ गया।
पहले से तो था ही मसाले मसाले के, पर ये लहसुन टेस्ट इसने इसका बहुत दुगना हो गया। ठीक है, चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। आप बनाकर खा करके हमें कमेंट करिए कैसा लगा आपको। ठीक है, नमस्कार।